आज मैं बनाने जा रही हूँ हरे मूंग की टेस्टी सब्ज़ी। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। और अगर आप बैचलर हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही जल्दी और एकदम टेस्टी बनकर प्रिपेयर होगी हमारी ये सब्ज़ी। आप इसे रोटी के साथ खाएं या तो चावल के साथ खाएं, ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। Hello gorgeous people, welcome to my channel. I am Payal Rathva. अगर आपको मेरी ये मूंग की टेस्टी सब्ज़ी की रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में रहे बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। गैस ऑन करके एक पैन रख दें। पैन के गर्म होते ही उसमें हम दो चम्मच जितना तेल डाल देंगे। अब तेल के गर्म होते ही उसमें दो साबुत लाल मिर्च, दो दालचीनी के टुकड़े, थोड़ा सा करी पत्ता, आधी चम्मच जितना जीरा और वन बाय फोर चम्मच जितना हींग डाल दें। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से सौते कर लेंगे और फिर दो प्याज काट कर डाल दें। इसे हमें हल्की सी ब्राउन लेयर आए तब तक सौते कर लेंगे, मतलब कि दो मिनट लगेगा हमें प्याज को पकाने में। ये हल्का सा ब्राउन लेयर आ चुका है। अब इसे हम एक चम्मच भरकर लहसुन और अदरक की पेस्ट डाल देंगे। इसे भी हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। जब तक हमारा लहसुन और प्याज में से अच्छे से पक नहीं जाता तब तक हम एक पेस्ट बना लेते हैं। एक बॉल में एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले लें, आधी चम्मच से कम हल्दी पाउडर और दो चम्मच धनिया जीरा पाउडर ले लें। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर एक सेमी थिक कंसिस्टेंसी जैसा पेस्ट बना लेंगे। तो ये हमारा पेस्ट तैयार है और लहसुन और अदरक का कच्चा टेस्ट भी चला गया है। अब इसमें हम बनाई हुई पेस्ट डाल देंगे और इसे प्याज और लहसुन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा सा पानी डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें ताकि मसाले जले नहीं और ये अच्छे से पक जाए। इसे मिक्स कर लें। अब इसमें एक टमाटर डाल दें। इसे मैंने ग्रेटर में ग्रेट कर लिया है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। अब वन बाई फोर चम्मच जितना नमक डाल देंगे और इसे मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब थोड़ा सा और पानी डाल दें और मसाले को अच्छे से पकने दें। इसे मिक्स करके इसे ढक्कन से कवर कर लें तीन मिनट के लिए। तब तक मसाला अच्छे से पक जाएगा। तीन मिनट के बाद हम ढक्कन हटाकर मसाले को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, मसाला अच्छे से पक चुका है। आसपास की किनारियों से तेल भी अलग निकल रहा है। इसे मिक्स कर दे। अब इसमें हम बॉईल किए हुए मूंग डाल देंगे। मूंग को बॉईल करते वक्त नमक का इस्तेमाल ज़रा भी नहीं करें, नहीं तो क्या होगा कि मूंग एकदम मैशी हो जाएगा। तो मूंग को नमक के बिना ही बॉईल करें तो ये अच्छे से बॉईल होगा। मूंग को पहले एक घंटे के लिए हल्के गुनगुने पानी में इसे भिगो दें। फिर इसे अगर कुकर में बॉईल करना है तो तीन विसल लगा दें। पर अगर आप इसे ऐसे ही तपेले में खुला पका रहे हो तो पंद्रह मिनट में ये अच्छे से पक जाएगा। अब इसमें थ्री बाय फोर चम्मच जितना नमक डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें और फिर इसे ढक्कन से कवर कर लें और पाँच मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें पकने के लिए। पाँच मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे मूंग और मसाला अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो चुका है। आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी और डालकर इसे पतला भी कर सकते हो। अगर आप पानी डाल रहे हो तो पानी थोड़ा डालकर इसे ढक्कन से कवर कर लें और दो मिनट इसे पका लें। अब ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डाल दें और इसे मिक्स कर लें और गैस की फ्लेम ऑफ कर दें और इसे गर्मा गर्म सर्व करें रोटी या तो चावल के साथ। चावल के साथ ग्रेवी वाले मूंग बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।